उसके बाद ये दो लाख तैंतीस हज़ार का एक चेक दे दिया। उसके बाद मैंने एक लाख
हाँ वो वो दो तैंतीस की तो जानकारी वो दे रहे हैं इसके अलावा कोई
उसके बाद एक लाख रुपए का एनईएफटी किया मैंने सत्ताईस तारीख को।
अच्छा तो दो तैंतीस आपने एक दे दिए एक लाख एक दे दिए।
एक दे दिया और पैंतालीस हज़ार रुपये का एक चेक और एक ये दे दिया।
तो कहते हैं ना, अगर किसी इंसान को उसके औकात से ज्यादा मिल जाए तो वो आग मूतने लगता है। ये इस बुड्ढे ने प्रूफ कर दिखाया। राम राम दोस्तों, welcome back to the channel Sonu Sinha originals. हाँ भैया, तो कहते हैं ना, अगर किसी इंसान का पेट के साथ साथ घमंड बढ़ जाए तो उसे गले लगाने में बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर आप जिंदगी में सक्सेसफुल बनना चाहते हैं और अपनों के साथ साथ आगे बढ़ना चाहते हैं तो अपने घमंड के साथ साथ अपने पेट को भी थोड़ा कम कीजिए। पिछले डेढ़ दो महीने से यूट्यूब पे सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम ट्रेंड कर रहा है, BABA ka Dhaba, BABA ka Dhaba और BABA ka Dhaba.
कोई सेंस है इस बात की?
तो जैसा कि हमें पता है कि आज से दो महीने पहले अपने गरीबी और लाचारी से गुजर रहे इस पनीर पराठा बेचने वाले बुड्ढे के ढाबे पे कोई कुत्ता भी मूतने नहीं आता था, मगर यूट्यूबर स्वाद ऑफिशियल गौरव से बाबा की यह हालत देखी नहीं गई और सपोर्ट के नाम पे गौरव भाई ने एक वीडियो बनाया जिसमें देश की जनता से गौरव भाई ने कहा कि प्लीज बाबा को फाइनेंशियली हेल्प करो। और फिर क्या, बाबा की निकल पड़ी और लोग देश के कोने-कोने से बाबा के अकाउंट में डोनेशन करने लगे।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
अब इस वीडियो को देखो, दो महीने पहले जिस बाबा के पास खाने को जहर के पैसे भी ना थे, उस इंटरव्यू में बाबा ने रो रो कर ऐसा फेस बना लिया था कि कोई भी इंसान इमोशनल होकर पैसे तो छोड़ो, अपनी पूरी प्रॉपर्टी इस बुढ़े को दान में दे देता।
तो कमाई ठीक ठाक हो जाता है आंटी?
नहीं, कमाई ठीक ठाक नहीं
कमाई नहीं होती है, क्या कमाई होती है, जो बच जाता है थोड़ा बहुत बिकेगा वो लेके घरे जाते हैं। कमाई क्या होती है?
तो अंकल आपके कितना बेटा बेटी कोई मदद नहीं करता?
कोई नहीं।
नहीं, हमारे दो लड़के एक लड़की है, लड़की हमारे सर पर है, हमारी मदद कोई नहीं करता।
तो कहते हैं ना, अगर किसी इंसान को उसके औकात से ज्यादा मिल जाए तो वो आग मूतने लगता है। ये इस बुड्ढे ने प्रूफ कर दिखाया, क्योंकि गौरव भाई के सिर्फ एक वीडियो की वजह से ही ये बुड्ढा रातों रात इतना फेमस हो गया कि पूरे देश भर से लोग इस बुड्ढे के अकाउंट में ढेर सारा पैसा डोनेट करने लगे। और 24 घंटे में ही इस बुड्ढे के अकाउंट में इतना पैसा जमा हो गया कि बैंक वालों को भी इस बुड्ढे के अकाउंट को सीज करना पड़ा। सो इसी की वजह से गौरव भाई ने अपने साथ साथ अपने घर वाले के एक दो अकाउंट को भी ऐड कर दिया, ताकि जो डोनेशन आ रहा है वो कहीं रुक ना जाए, बाबा के लिए जितना डोनेशन ज्यादा हो सके जमा किया जाए और एट द एंड बाबा को दे दिया जाए। अपने बैंक स्टेटमेंट के साथ गौरव भाई ने एक इंटरव्यू में यह कहा कि टोटल साढ़े तीन लाख के आसपास फंड रेज हुए थे जो मैंने बाबा को दे दिए। लेकिन हद तो तब हो गई जब इस अनपढ़ गवार बुढ़े के कान में किसी ने आकर यह हक दिया कि गौरव भाई के अकाउंट में 25 लाख से ज्यादा पैसे हैं, जो कि बाबा आपके साथ गौरव भाई ने फ्रॉड किया है, स्कैम किया है। तो बाबा ने आओ देखा ना ताओ, जाकर पुलिस स्टेशन में गौरव भाई के खिलाफ एफआईआर ठोक दिया। ये थी बाबा की औकात। और बाबा ने इंटरव्यू में ये भी कह दिया,
सर सबसे बड़ी उसकी गलती यह है कि हमने उससे कोई मदद मांगी नहीं।
अच्छा जी बिल्कुल, बिल्कुल।
ना हम उसके पास गए, वो खुद हमारे पास वीडियो बनाने आया।
और इस बुड्ढे ने तो अब दिमाग खराब कर रखा है, क्योंकि पैसे का घमंड तो इसके सर चढ़कर बोल रहा है। और इतना ही नहीं भैया, अब ये गांडू बाबा कार में घूमता है। और सबसे सरप्राइजिंग बात यह है कि इस बुड्ढे ने अपने लिए एक मैनेजर भी हायर कर रखा है।
वाह वाह, अरे बुढ़ो, अपनी बची कुची लाइफ में शिलाजीत खा कर भी दस हजार पराठे तलेगा ना, तब भी कभी अपनी जिंदगी में एक लाख नहीं कमा पाएगा। एक बंदे ने तेरी इतनी हेल्प की, तेरे लिए इतना भाग दौड़ किया, तूने उसे ही फंसा डाला, उसे ही रुला डाला, उसके ऊपर ही तूने एफआईआर ठोक डाला।
बीस लाख की कहानी क्या है? बीस लाख है क्या? क्या उनके उनके अकाउंट में है?
उनके अकाउंट में देखिए आठ तारीख को जब मैं बैंक पहुंचा था पचहत्तर हज़ार रुपये जमा कराने वहाँ पे जब हम गए हमने पचहत्तर हज़ार रुपये जमा कराए और हमने वहाँ पे बैंक को बोला ये पासबुक है आप इस पर एंट्री दे दीजिए कि पचहत्तर हज़ार रुपये जमा हो गए।
हाँ। हम्म।
बैंक ने एंट्री देने से मना कर दिया ये क्या किया कि इनका अकाउंट सीज हो चुका है आठ तारीख की दोपहर को। तो मैंने बोला क्यों सीज हो गया?
हाँ।
बोला जी इनके अकाउंट में बीस से पच्चीस लाख रुपये आ चुका है।
अच्छा।
तो 20 से 25 लाख रुपए विद इन चौबीस घंटे भी नहीं हुए वीडियो डले, आ चुका है। इसीलिए मैंने बाहर निकलते ही सबसे पहले वीडियो बनाई कि इनकी मदद हो चुकी है, आप रुक जाइए। मैंने हाथ भी जोड़ा और मैंने लोगों को दरख्वास्त भी की कि आप किसी को पैसा मत भेजिए।
अच्छा।
अगर मुझे पैसा लेना ही होता मैं क्यों वो वीडियो बनाता?
तो आप ये कह रहे हैं कि पचहत्तर हज़ार भी इनके अकाउंट में है और बीस से पच्चीस लाख की उस दिन की जानकारी वो इनके अकाउंट में है।
उस दिन की, उस दिन की, हाँ जी बिल्कुल, सेंट्रल बैंक में।
Central bank.
अब आप लोग देखना इस बुड्ढे के नीच हरकत के वजह से दूसरे गरीबों को कितना झेलना पड़ेगा, क्योंकि अब तक जो लोग इन गरीबों की मदद करते हुए चले आ रहे थे और जो लोग इन गरीबों की मदद करने के बारे में सोच भी रहे थे, अब वो लोग इन गरीबों से कैसे मुंह फेर लेंगे सिर्फ और सिर्फ इस बुड्ढे के दोगलेपन के वजह से। तो भैया इस वीडियो का लास्ट में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि मैंने ऑलरेडी BABA ka Dhaba के ऊपर में एक वीडियो बना रखा है। उस वीडियो में कम फैक्ट के बेसिस पे मैंने गौरव भाई के बारे में कुछ बातें बोली है जो मुझे नहीं बोलनी चाहिए थी, लेकिन जब मुझे गौरव भाई के बारे में ये सारी बातें पता चला तो मुझे बहुत बुरा लगा। मैं आप लोगों के सामने गौरव भाई से माफ़ी मांगना चाहता हूँ। गौरव भाई मुझे माफ़ कर दो, मुझसे भूल हो गई थी, इसलिए मैं आज ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। जब मुझे ये सारे फैक्ट्स मालूम चल गए कि सारा का सारा दोष बाबा का था, आपने तो सारे फैक्ट्स इंटरव्यू में आकर सब कुछ क्लियर कर दिया, तो माफ़ कर देना। और मैं आप लोगों से भी ये बोलना चाहता हूँ कि गौरव भाई हंड्रेड परसेंट सही बोल रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग भी गौरव भाई को सपोर्ट करो, उनको फालतू बातें मत बोलो। जो लोग ऐसे बोलते हैं प्लीज़ उनको सपोर्ट मत करो और गौरव भाई को ज़रूर सपोर्ट करो। वो बहुत अच्छे इंसान हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत से लोगों को ऐसी मदद की है, बस थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया था। तो भैया आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर रखो, क्योंकि स्टैंड लेना बहुत ज़रूरी है। कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करो यार, क्योंकि सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, signing off, Sonu Sinha originals.